हेलो साथियों, मैं विवेक आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार exampur में। कैसे हो आप सब, जल्दी से बता दीजिए। गुड इवनिंग, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। गुड इवनिंग, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से आ जाइए आप लोग। थोड़ी सी आज क्लास में लेट हो गई स्टार्ट करने में, उसके लिए सॉरी यार। चलो जल्दी से आ जाओ आप। कल आपकी क्लासेस इसलिए नहीं हो पाई, परसों देखे ही थे, मेरी थोड़ी सी तबीयत सही नहीं थी, इसलिए कल आपकी क्लासेस नहीं हो पाई थी। ओके, आज क्लास स्टार्ट करते हैं उसके आगे से, ठीक है। आज तो वीकेंड टेस्ट का वैसे शेड्यूल था, लेकिन कल की क्लास जो छूट गई है उसके चलते लेथ हम खत्म नहीं कर पाए हैं, तो लेथ आज खत्म करके कोशिश करेंगे कल वीकेंड टेस्ट, नहीं तो फिर नेक्स्ट क्लास जब हो तो उसमें आपका टेस्ट ले लिया जाए। ओके ओके, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से आ जाओ सभी लोग, फिर क्लास को स्टार्ट करें। बहुत सही। देखिए इसके पहले हम लोग कहाँ तक पढ़े थे, तो हम लोग पढ़ रहे थे वर्क होल्डिंग डिवाइस। क्या क्या पढ़ रहे थे, तो हम लोग पढ़ रहे थे लेथ में वर्क होल्डिंग डिवाइस, वो डिवाइसेस जो हमारे वर्कपीस को पकड़ रही थी, जैसे कि चक, कॉलेट। चक में कई प्रकार के चक होते हैं, उसमें कॉलेट एक आपका छोटा चक आता है, उस वो चक वो सब चीजें, फेस प्लेट, मैड्रिल, ये सब जितने चीजें हैं, ये सब चीजें हम क्या कर रहे थे, ये सब चीजें हम पढ़ेंगे वर्क होल्डिंग डिवाइस के अंदर। किसके अंदर, तो वर्क होल्डिंग डिवाइस के अंदर ये सब चीजें हम पढ़ेंगे। ओके, शेयर करो ना अभी लोग, सभी लोग शेयर करो, अभी क्लास को शेयर करो जल्दी से, तो जल्दी से क्लास को शेयर करिए। चलो <laughs> देखो, हाँ, वर्क होल्डिंग डिवाइस, तो हमने इसमें हमने पढ़ा था क्या, तो हमने इसमें पढ़ चुके हैं क्या, तो चक हम पढ़ चुके हैं। चक में मैंने आपको बताया, पहला चक में मैंने आपको ये चीज बता दिया है कि चक कितने प्रकार के होते हैं। इसमें मैंने आपको बताया थ्री जा चक, और इसी में मैंने बताया आपको फोर जा चक। इसको मैंने आपको ये भी बता दिया है कि थ्री जा चक को सेल्फ सेंटरिंग भी कहते हैं। वो सेल्फ सेंटरिंग मतलब सेल्फ सेंटरिंग मतलब वह खुद वर्कपीस को सेंटर में ला देता है। किसी एक को टाइट करिए, ये ऑटोमेटिक अपना तीनों पे, एक पे इनपुट दोगे तीनों पे आउटपुट मिलेगा आपको, तीनों मतलब जा पे आपको आउटपुट मिलेगा। इसमें क्या है, तो इसमें एक एक जा पे हमें एक एक जा को हमको सेट करना पड़ता है। इसका मतलब ये सेल्फ सेंटरिंग नहीं होता है। ये सब चीज हम इसके अंदर पढ़ चुके थे। अब आज जहां से क्लास हमारी स्टार्ट होने वाली है ना, आज जहाँ से हमारी क्लास स्टार्ट होने वाली है वह है क्या, वह क्या है आपका? तो आज हमारी क्लास स्टार्ट होने वाली है कॉलेट से। कॉलेट क्या? तो आज हमारी क्लास स्टार्ट होने वाली है कॉलेट से, कॉलेट से। अब किसी को पता है क्या कि कॉलेट क्या है? एनीवन? कॉलेट क्या है बताओ? कुछ नहीं है मेरे भाई, कॉलेट केवल आपका समझना कि ये आपका एक स्मॉल साइज का, एक स्मॉल साइज का चक है। क्या है? तो एक आपका स्मॉल साइज का चक है। कॉलेट आपका क्या है? एक स्मॉल साइज का चक है। तो जाहिर सी बात है जब ये स्मॉल साइज का चक है तो इसमें जो वर्कपीस पकड़ोगे, इसमें जो वर्कपीस पकड़ोगे कैसा होगा? तो जाहिर सी बात है कि ये इसके, इसमें जो वर्कपीस भी हम पकड़ते होंगे वह छोटा होगा शेप एंड साइज में। तो सर इसमें पकड़ते क्या हैं, इस चक में पकड़ते क्या हैं, इस, अ, मतलब इस कॉलेट में, कॉलेट में पकड़ते क्या हैं बताओ? तो इसमें जो है ना, इसमें हम क्या पकड़ते हैं, तो यह आपके, यह आपके होल्ड, क्या होल्ड करता है? तो यह आपका ड्रिल, ड्रिल और मिलर कटर, यह आपके ड्रिल, ड्रिल कटर या फिर मिलर कटर को ड्रिल्स या फिर आपका मिरल, अ, मिलर कटर मतलब end miller, okay, end miller cutter के कटर को होल्ड करता है क्या? तो इंड, इंड मिलर कटर को होल्ड करता है, इंड मिलर कटर को होल्ड करता है, ठीक है। कलेट क्या करता है? तो यह एक स्मॉल साइज का चक है और यह होल्ड करता है ड्रिल या फिर इंड मिरर कटर को, ये क्या करता है? होल्ड करता है। और सर इसमें खासियत क्या है, और इसमें खासियत क्या है? तो यह जो ना आपका ये जो होता है, यह या तो जैसे हम चक में क्या होता था, चक में भी अभी आगे बता रहा हूं मैं, उसमें भी न्यूमेटिक आता है, उसमें भी आपका मैग्नेटिक आता है, ये सब चीजें, तो वो सब चीजें तो हम देखेंगे ही। इसमें सर क्या होता है, ये कैसे ऑपरेटेड होता है, ये कैसे ऑपरेटेड होता है? तो यह अभी आपका या तो हैंड ऑपरेटेड होगा, ये तो या तो हैंड ऑपरेटेड होगा और एयर, या तो हैंड ऑपरेटेड होगा या फिर एयर ऑपरेटेड होगा, या तो हैंड ऑपरेटेड होगा या फिर एयर ऑपरेटेड होगा। और सर तो इसका जो यूज करते हैं ना, इसका जो यूज करते हैं किस लिए, तो ये देखिए आपको ये ड्रिल और मिलर चक्कर के प-, को होल्ड करने के लिए पकड़ते हैं, ठीक है। अब इसमें देख लो, थोड़ा सा इसका फिगर देख लीजिए आप लोग, इसका थोड़ा सा आप लोग फिगर देख लो। कॉलेट का कुछ ऐसा फिगर होता है, देखो
आप एक बार एजुकेशन को आप क्या मानते हैं? आप किताबें लोगे आपको पढ़ नहीं सकता क्या?
यहाँ पे, यहाँ पे आपका, यहाँ पे ऐसे कुछ दूर तक ऐसे खांचे कटे होते हैं, यहाँ पे कुछ दूर तक आपका खांचा कटा होता है। यह आपका कॉलेट का फिगर है, किसका है, कॉलेट का। और इसके एंड में यहाँ पे थ्रेड कटा होता है। क्या होता है देखो इसमें कैसे करते हैं, तो यहाँ पे आपका देखो इसमें आपका वो आपका होल्ड ड्रिल या फिर मिलर कटर या फिर जो छोटे वर्कपीस को होल्ड करना है, यहाँ पे हम होल्ड करते हैं। और यहाँ पे इसको चूड़ी को अगर इसको कसोगे, जानते ही हो, यहाँ तक अगर आप इसको टाइट कर दोगे तो ये पूरा क्या हो जाएगा, ये पूरा टाइट हो जाएगा। इस पे जो वर्कपीस आप फंसाए हो वो भी आपका टाइट हो जाएगा। अगर यहाँ से ये ओपन हो जाएगा तो यहाँ से ये ओपन हो जाएगा, ये पूरा देखो यहाँ तक ग्रूव, ग्रूव कटा है, यहाँ तक मतलब वो खांचा कटा हुआ है आपका। अगर इसको, अगर आप यहाँ से ढीला होगा इसको, ये स्पिन मतलब ये जो आपका कॉलेट दिख रहा है यहाँ से अगर इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको अगर हम ओपन कर रहे हैं थ्रेड को, तो ये देख रहे हो क्या हो रहा है, ये आपका इसकी जो पकड़ होगी वर्क पीस पे वो ढीली होती जाएगी। और उसके बाद हम उसको वर्क पीस या फिर जो आपका ड्रिल या मिरल कटर जिसमें आप इसको होल्ड कर रहे हो वो क्या हो जाएगा, वो आपका हम इसको डिसएंगेज कर सकते हैं, डिसएंगेज कर लेंगे। ओके, तो ये आपका हो गया कॉलेट। क्या, ये आपका हो गया कॉलेट। चलिए, इसके पहले भी जितना पढ़ाया हूं सबको समझ में आया है ना, जल्दी से बताओ। इसके पहले भी ये ना कि आगे बढ़ता जाऊं और पीछे से तुम लोग भूलते जाओ भाई। देखिए या, या आपका कॉलेट हो गया वर्क होल्डिंग डिवाइस में और आपका चक हो गया। अब जो थर्ड है वह आपका है न्यूमेटिक। न्यूमेटिक आ गया तो इसके नाम से ही क्या पता चल रहा है कि इसमें कहीं ना कहीं एयर का रोल है। जब न्यूमेटिक आपका आ गया नाम में तो इसमें इससे नाम से ही पता चल जा रहा है कहीं ना कहीं एयर का रोल है। तो न्यूमेटिक होता क्या है और ऑपरेटेड कहते कैसे होता है ये बताओ। तो ये समझ जाओ ना, ये आपका जो चक है, चक ऑटोमे-, चक ऑटोमेटिक में, जैसे चक को ऑटोमेटिक पकड़ना या उसको, उसमें से वर्कपीस को डिसएंगेज करना, ये जो ऑटोमेटिक होने लगे और उसमें भी क्या यूज होने लगे, एयर। क्या एयर यूज होने लगे, तो उस, उस टाइप के चक को हम कहते हैं न्यूमेटिक। उस टाइप, टाइप के चक को कहते हैं हम न्यूमेटिक चक। ठीक है, अब इसमें देखो क्या होता है, यह आपका ऑपरेटेड कैसे होता है, तो यह आपका ऑपरेटेड होता है कंप्रेस्ड एयर से। कंप्रेस्ड एयर से ये ऑपरेटेड कैसे होता है, तो यह आपका ऑपरेटेड होता है कंप्रेस्ड एयर से। देख लो, यह आपका ऑपरेटेड होता है कंप्रेस्ड एयर और यूज किसमें होता है, यूज आपका होता है ऑटोमेटिक चकिंग में, मतलब चक ऑटोमेटिक चकिंग में आपका यूज होता है। ओके, ये आपका कंप्रेस्ड एयर से ऑपरेटेड होता है और यूज किसमें होता है, तो यूज आपके ऑटोमेटिक चकिंग में होता है, यूज आपके ऑटोमेटिक चकिंग में होता है। और जो इसमें मेन चीज जो आपको याद रखनी है पॉइंट ऑफ व्यू, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिस जो आपको याद रखनी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, देखो ऐसा कुछ होता है तो इसमें जो ना, इसमें जो मान लो ये वर्कपीस को पकड़ना होता है वह कैसे पकड़ना होता है, तो इसमें लोड कैसे होता है। अब इसमें तो हम क्या करते थे, चक में क्या करते हैं हम उसको, जो उसका जा है उसको हम खोल के उसमें वर्कपीस को हाथ से अपना आप खुद लगा के उसको फिर हम टाइट करते थे कीज से, ठीक है। इसमें कैसे लोड होता है सर, इसमें कैसे लोड होता है, तो लोडेड, इसमें जो वर्कपीस लोड होता है loaded by magazine, loaded by magazine, इसमें जो लोड होता है वह आपका मैगजीन टाइप का, जैसे, अ, क्या कहते हैं, अ, आप अगर इसका कैसे एग्जांपल आपको समझाऊं तो आप याद, वैसे जैसे आप, अ, मैगजीन जानते ही हो, ज़्यादातर आदमी दिमाग में वही आता है गन वाला, तो आप कैसे, अ, समझ जाओ, जैसे ये आपका मान लो ये आपका, ये आपका, ये आपका क्या है, न्यूमेटिक चक है। अब ये जो वर्कपीस है ना, ये वर्कपीस है, इसको लोड कैसे करना है, तो इसको क्या करते हैं, ऐसे एक ही पे पूरा पुश करते हैं, जैसे मैगजीन को नहीं हम लगाते हैं, मैगजीन को जैसे नहीं लगाते हैं, ए, एक पे एक आप क्या कहते हैं अचानक फोर्स अप्लाई करके नहीं हम मैगजीन को जैसे लगाते हैं, वैसे ही इसको मैगजीन टाइप का इसको क्या करते हैं हम लोड करते हैं। लोड कैसे होगा, तो मैगजीन टाइप से लोड होगा। और अनलोड कैसे होगा, मतलब जब इस पे हम पूरा वर्क कर ले रहे हैं उसके बाद तो इसको हम हटाना है, अनलोडिंग करना है, तो वह कैसे होता है, तो unloading by, unloading by compressed air, जो कंप्रेस्ड एयर है उसके द्वारा यहाँ से अंदर से क्या करेंगे, कंप्रेस्ड एयर के द्वारा इसको हम क्या कर देंगे, डिसएंगेज कर देंगे या फिर अनलोड कर देंगे। किसके द्वारा, तो अनलोड हम कर देंगे कंप्रेस्ड एयर के द्वारा। यहां तक सबको समझ में आया? यहां तक सबको समझ में आया? जल्दी से बताओ, यहां तक सबको समझ में आया?
थ्री जा आपका सेल्फ सेंटरिंग होता है, ये मैंने नहीं बताया है। फोर जा को नॉट सेल्फ सेंटरिंग बताया यार। सौविक मजमूदार, आप अच्छे से देख देख लेना पिछली वीडियो। थ्री जा को मैंने बताया है सेल्फ सेंटरिंग। जाहिर सी मतलब इसमें थोड़ा संशय क्यों रख रहे हो आप? आप लोग यूज किए हो ना थ्री जा, कैसे होता था? आप किसी एक को हम क्या करते थे, कीज से अगर हम उसको एक को किसी को ऑपरेटेड करते थे, मतलब एक में अगर हम इनपुट देते थे तो तीनों जा अपने आप मूव करते थे। उसमें हमको सेंटरिंग वगैरह मतलब जॉब को हमको सेंटर वेंटर पे करने की जरूरत नहीं पड़ती थी, जरूरत हमको फोर जा चक पे पड़ती थी। ये चीज मैंने बताया। यहाँ तक सबको क्लियर? ये अभी न्यूमेटिक वगैरह सब क्लियर? जल्दी से बताओ। बहुत सही। चलिए स्प्लिट आपका देखो, हाँ स्प्लिट पिन जो आप पूछ रहे हो ना अमित चक्रवर्ती, जो स्प्लिट पिन आप पूछ रहे हो, जो हाफ नट, कोई हाफ नट जानते हो ना, हाफ नट मैंने जब पढ़ाया लेत लेत आप लोग सही से देखो, जो मैंने पढ़ाया केवल उस लेक्चर को देखोगे आपका सब क्वेश्चन डाउट आपका दूर हो जाएगा। मैंने जब आपको वो बनाया है, लाइन डायग्राम भी बना के दिया है, उसमें भी मैंने बार बार जिक्र किया, किया है कि जो हाफ नट होता है ना, हाफ नट, इसी को भी हम स्प्लिट आपका स्प्लिट नट या स्प्लिट पिन भी आपका कहते हैं। ओके, इसी को, इसी को आपको हाफ नट को ही स्प्लिट भी कहते हैं। ओके, तो ये आपको मैंने जब, अ, कराया था, जब मैं आपको लेथ वगैरह बता रहा था पहले ही क्लास में, ये सब बताया है। ओके, चलिए चलिए अब आगे चलो, आगे हम देखते हैं। अब हाफ नट कहाँ होता है बताओ? हाफ नट नीचे आपको किसके लिए, कैरेज और लीड स्क्रू को इंगेज कराने के लिए, कैरेज और लीड स्क्रू को इंगेज कराने के लिए हाफ नट का यूज करते हैं ना। नीचे आप देखे होगे, नीचे आप, अ, लेथ का कुछ ऐसा फिगर मान लो, ये बेड है, ये आपका हेड स्टॉक है, ये आपका टेल स्टॉक है। यहाँ पे देखते हो बीच में यहाँ पे कैरेज लगा होता है, कुछ लीड स्क्रू आपका ऊपर, ये आपका, ये आपका लीड स्क्रू, फीड रॉड, ये यहाँ पे कोई एक देखे होगे आप लोग अगर यूज किए हो तो यहाँ पे एक ऐसा स्प्लिट टाइप का ऐसा कुछ आपको दिखेगा, ऐसा कुछ था, और यहाँ पे एक हैंडल ऐसे निकली हुई होती थी। हम क्या करते थे, इसको पकड़ के यहाँ पे तीन आपका विभिन्न, जैसे ये आपका इसमें से अगर टर्निंग करना होता था किसी एक में फंसाते थे, या फिर थ्रेडिंग करना होता था तो इसको स्प्लिट नट को हम यूज करते थे और उसको क्या करते थे, लीड स्क्रू और आपका कैरेज को इंगेज कराने के लिए, लीड स्क्रू और आपके कैरेज को इंगेज कराने के लिए हम हाफ नट या फिर स्प्लिट नट का यूज करते थे, स्प्लिट पिन का यूज करते थे। समझ गए? चलिए अब नेक्स्ट देखिए, न्यूमेटिक हो गया। अब नेक्स्ट हमारा है, नेक्स्ट आपका है मैग्नेटिक। क्या है? तो मैग्नेटिक। इसमें ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जानते ही हो। इसकी प्रॉपर्टी क्या है, तो ये क्या करेगा, आपके फेरस मटेरियल को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। अब उसमें मतलब मैग्नेटिक, जितनी भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज जो मटेरियल रखते हैं उसको अट्रैक्ट करेगा। इसमें कहीं ना कहीं मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज का यूज होगा, हमारे चक में कुछ ना कुछ ऐसा चीज यूज होगा। अब इसको देखते हैं <clears throat> ये जो चक होता है वो कैसा होता है, तो यह चक जो होता है, यह चक इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। जो चक होता है वह आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है। और आगे इसकी प्रॉपर्टीज देखते हैं। चक इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। चक क्या होता है, तो चक ये आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है, चक आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है। और यह यूज किस लिए होता है, तो पहले ही मैंने बताया कि जाहिर सी बात है अगर मैग्नेटिक चक है तो यूज किसके लिए होगा, तो only for ferrous material, only for ferrous material, used, used only for ferrous material. Use किसके लिए होगा, तो केवल फेरस मटेरियल के लिए, केवल फेरस मटेरियल के लिए यूज होगा। इसलिए कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज भी किसमें होते हैं, तो अधिकतर, अधिकतर क्या पूरा आपके फेरस मटेरियल में ही मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज होते हैं। इसलिए इसको यूज कहाँ करोगे, तो इसको यूज भी करोगे आप फेरस मटेरियल में। ओके, और क्या, तो ये आपका क्या करता है, <laughs> ये क्या कैसे आपको होल्ड करता है, क्या करता है, तो जो ये आपका वर्कपीस को, यह जो वर्कपीस को होल्ड करता है किसके द्वारा, तो यह मैग्नेटिक फोर्स के द्वारा वर्कपीस को होल्ड करता है। क्या, तो मैग्नेटिक फोर्स के द्वारा वर्कपीस को होल्ड करता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, तो नेक्स्ट आप लाइन लिखिएगा, holds the, holds the workpiece by Magnetic force holds, holds, holds the, uh, holds the workpiece by magnetic, magnetic force. किसके द्वारा होल्ड्स, अ, ये होल्ड करता है वर्कपीस को? तो मैग्नेटिक फोर्स के कारण यह वर्कपीस को होल्ड कर पाता है। अब, अब क्या है सर, तो इसमें कैसा स्पीड होगा? इसमें जो मेन स्पीड, अ, जो क्वेश्चन आता है, और इस लाइन को थोड़ा अलग पेन से लिखना अगर नोट्स बना रहे होगे तो, तो यह आपके, ए, किस टाइप के, मतलब इसमें यह किस टाइप का लेथ होता है, इसमें जो लेथ किस टाइप के लेथ में ये मैग्नेटिक चक का यूज करते हैं, किस टाइप के लेथ में हम मैग्नेटिक चक का यूज करते हैं, तो जिसमें आपका, जिसमें आपका वर्क, जिसमें आपका वर्क लो स्पीड में होता है उसमें हम यूज करते हैं मैग्नेटिक चक का। और यह आपका जानते भी होंगे कि जब मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है तो इतना तो वीक, आ, इतना तो आपका स्ट्रांग मैग्नेटिक मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स को इतना स्ट्रांग फोर्स तो हम मानते नहीं है। तो जाहिर सी बात है अगर हम इसमें क्या करेंगे, अगर स्पीड हम इसमें बढ़ा देंगे तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मतलब इसमें जो मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, वह क्या हो जाएगा, वह कमजोर पड़ जाएगा और अपने आप आपका जो वर्कपीस होगा वह डिसएंगेज हो जाएगा, वह और क्या हो जाएगा, या फिर अपने जगह से वो डिस्प्लेस होने लगेगा, अपनी जगह से डिस्प्लेस होने लगेगा। तो उस पर जो हम वर्क कर रहे हैं, उस पर जो हम ऑपरेशंस कर रहे हैं वह सही से नहीं होगा। इसलिए ध्यान से रखना इस चीज़ को। अगर मैग्नेटिक चक पूछा तो मुझे पूरा 100% में से 90% है कि वह क्या पूछेगा, ये सब चीज़ तो पूछेगा नहीं, ये सब चीज़ तो पूछेगा नहीं। मेन क्या पूछता है?
साउंड, चलिए साउंड आ गया। बीच बीच में फ्लो फ्लो में मैं कमेंट पे हमेशा नहीं ना देखूँगा यार, वही फ्लो फ्लो में मैं अभी पढ़ाने में पूरा लगा हुआ था, साउंड चला गया। चलो फिर से बता दे रहा हूँ। <laughs> इसमें जो आपको मेन चीज याद रखना था मैग्नेटिक चक में, मैग्नेटिक चक में जो आपका मेन चीज याद रखना था वह था आपका दो लाइन। यह यूज किसके लिए होता है मैग्नेटिक, तो यह आपका फेरस मटेरियल के लिए, ठीक है। और यह वर्क किस स्पीड पे होता है, तो यह जो वर्क करता है आपके लो स्पीड पे वर्क करता है। और एक लाइन अगर और याद करोगे तो यह इसमें यूज किस टाइप के डिवाइस के लिए करते हैं, इसमें कौन से डिवाइस पे हम वर्क करते हैं, यूज करते हैं, तो यह आपका सेफ्टी और डिफेंस इक्विपमेंट, डिफेंस में जो इक्विपमेंट यूज होते हैं, defence equipment use for safety और डिफेंस इक्विपमेंट। ये आपका पूरा मैग्नेटिक चक का ये पूरा हो गया, इसको आप जल्दी से नोट डाउन कर लेना। ओके, चलिए अब नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका चक, एक चीज नहीं छोड़, छोड़ना है हमें। ओके, जितने टाइप के आ सकते हैं, जो सोच सकता है वहां तक हमको पढ़ना है। चक वैसे हम लोग चक कहाँ केवल पढ़ते थे पहले, क्या केवल थ्री जा फोर जा, पहले भी कॉलेज में भी अधिकतर यही पढ़ाया जाता है, पढ़ते भी हैं। इससे क्वेश्चन ही यहीं से आता था, फाइव मार्क्स टेन मार्क्स। तो हम लोग को वहाँ पे क्या होता था, परसेंटेज से मतलब। चलिए आगे देखते हैं। अब एक और होता है लास्ट आपका होता है, उसमें ज्यादा हमको नहीं देखना है, केवल देख लेना है क्या यूज्ड होता है। एक आपका होता है वैक्यूम चक, क्या एक आपका होता है वैक्यूम, क्या एक होता है आपका वैक्यूम चक। सेम देखो जैसे मैग्नेटिक चक किसके लिए आ गया, मैग्नेटिक चक आ गया आपके फेरस मटेरियल के लिए। किसके लिए, फेरस मटेरियल के लिए। तो जो वैक्यूम चक आता है ना, वैक्यूम, ये आपका आता है नॉन फेरस मटेरियल के लिए, जो वैक्यूम चक है यह आपका आता है नॉन फेरस मटेरियल के लिए। किसके लिए? तो नॉन फेरस मटेरियल के लिए आपका जो यूज होता है यह आपका used for non ferrous material. जो आपका यूज होता है नॉन फेरस मटेरियल के लिए वह आपका होता है वैक्यूम चक। वैक्यूम चक फेरस के लिए मैग्नेटिक आ गया, नॉन फेरस के लिए ये आ गया। अब क्यों, क्यों सर आपका नॉन फेरस ही लेते हैं, क्यों? किसी के पास कुछ समझ में आ रहा है क्यों? किसी को समझ में आ रहा है क्यों आखिर नॉन फेरस ही क्यों लेते हैं इसमें? किसी को समझ में आ रहा है कुछ यहां तक? जल्दी से बताओ, किसी को पता वैक्यूम चक क्यों नॉन फेरस मटेरियल इसमें यूज करते हैं, आपका नॉन फेरस मटेरियल के लिए यूज करते हैं? बताइए वैक्यूम चक बताओ जल्दी कमेंट करके। यार जाहिर सी बात है फेरस मटेरियल आपका क्या होता है, फेरस मटेरियल का वेट क्या होगा हमेशा, या मास क्या होगा इसका, मास क्या होगा हमेशा अधिक होता है, इसलिए। और इसका बेनिफिट क्या है नॉन फेरस का? तो नॉन फेरस का आपका बेनिफिट यही है कि इसका जो मास या फिर वेट होता है वह क्या होता है, वह आपका लो होता है, जिसके कारण जो आप वैक्यूम क्रिएट करके उस वर्कपीस को जैसे पकड़ रहे हो उस पे जो फोर्स भी, वैक्यूम फोर्स भी कोई ज़्यादा आपका समझ जाओ स्ट्रांग फोर्स नहीं है, वैक्यूम फोर्स भी कोई ज़्यादा स्ट्रांग फोर्स नहीं है, इसलिए इसमें जो आपका मटेरियल यूज कर, जो आपका जो मटेरियल यूज करते हैं वह नॉन फेरस होता है, उसका वेट या फिर मास में आपका क्या होता है वह आपका लो होता है या कम होता है, जिसके कारण हम आराम से उसको वैक्यूम करके होल्ड कर पाते हैं, वैक्यूम क्रिएट करके होल्ड कर पाते हैं। यही एक इसका कारण है। समझ गए? समझ गए? <coughs> मैग्नेटिक प्रॉपर्टी ना होने का कोई मतलब ही नहीं है, जाहिर सी बात है। ओके, चलिए, ये आपके यहां तक क्या हो गए, यहां तक ये आपके चक खत्म। अब आते हैं थोड़ा एक जो आप अदर से कंपोनेंट यूज करते हो उसको देखते हैं। अब आ-, आगे देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है आपका फेस प्लेट। नेक्स्ट टॉपिक है फेस प्लेट।
नेक्स्ट आपका टॉपिक है फेस प्लेट। ओके, चलिए देखिए <clears throat> देखिए आप आगे यहाँ पे, अब फेस प्लेट सर होता क्या है, फेस फे, फेस प्लेट होता क्या है और ये क्यों आया। जाहिर सी बात हम लोग पहले क्या देखते हैं कि यह होता क्या है और क्यों आया। ये सब इस, आपका क्या है, ये सब मतलब आ, कह दो तो ये सब एक्स्ट्रा कंपोनेंट एक हो जाता है ना, वह चीज़ है ये आपके, यह आपके मतलब इसेंशियल पार्ट नहीं है, मतलब इनका होना जरूरी ही नहीं है। मतलब ये नहीं है कि लेथ ये अगर नहीं होगा तो नहीं काम करेगा, वर्क नहीं करेगा, ये सब चीज़ें नहीं है। इनको अलग से लगाया जाता है। क्यों? क्यों? तो जो आपके वर्क पीस होते हैं अगर वो कॉम्प्लेक्स ज्योमेट्री, मतलब उनका जो शेप एंड साइज है वो कॉम्प्लेक्स हो, कॉम्प्लेक्स ज्योमेट्री के हैं, तो उनको क्या होता है, उनको हम चक में आसानी से नहीं पकड़ पाते हैं, उसमें चक में पकड़ ही नहीं पाते हैं, ठीक है, चक में हम उसको नहीं पकड़ पाते हैं। तब आपका एक रोल में आता है, वह है आपका फेस प्लेट। तो फेस प्लेट का यूज कब करते हैं, तो फेस प्लेट का आपका यूज करते हैं, लिख लेना पहला लाइन कि फेस प्लेट का कब यूज करते हो, तो यह आपका यूज होता है to hold complex geometry workpiece. Okay, to hold complex geometry, to hold complex geometry workpiece, जिसकी ज्योमेट्री क्या हो, वह कॉम्प्लेक्स हो, तो उस टाइप के आपके क्या कहते हैं, उस टाइप के आपके वर्क पीस को होल्ड करने के लिए फेस प्लेट आता है। अब कॉम्प्लेक्स का मतलब जाहिर सी बात है कि इसको हम क्या करते हैं नॉर्मली, मतलब इसको हम चक में होल्ड नहीं कर पाते हैं, इसलिए इसका हम फेस प्लेट हमारा रोल में आया। और तो ये क्या होता है ना, <laughs> यह हमेशा इसका जो साइज होता है कुछ, अगर इसका जो साइज होता है हमेशा चक से क्या होता है, चक से हमेशा इसका साइज बड़ा होता है। यहाँ से ये क्वेश्चन भी उठ के आता है, यहाँ से इसका क्वेश्चन भी उठ के आता है, जो फेस प्लेट होता है उसका साइज हमेशा larger than size larger than chuck. Second आपका लिख लेना size larger than chuck and chuck and <laughs> chuck, size larger than chuck, इसका लिख लेना कि size larger than chuck. Face plate का जो साइज होता है हमेशा जो होता है चक से, चक से क्या होता है, चक से आपका बड़ा होता है। और तो और सर ये आपके किस टाइप के लिए वर्क पीस के लिए यूज होता है, तो यह आपका क्या लार्ज, लार्ज, लार्ज और हैवी वर्क पीस के लिए यह यूज्ड होता है, used for hold, used for लिख लेना, used for hold large and heavy work piece, used for hold large and heavy work piece को पकड़ने के लिए हम फेस प्लेट का यूज करते हैं, ठीक है। <coughs> ये आपका फेस प्लेट में यहाँ तक बहुत ज़्यादा है। अब जैसे फेसिंग या फिर ए, ये अब इसका अगर एग्जांपल दोगे किसके लिए सर, तो आपको आईसी इंजन अगर आप पढ़े होगे तो उसमें एक चीज़ आप पढ़े होगे क्रैंक शाफ्ट।
उसको आप पढ़े होगे क्या, उसमें आप एक चीज पढ़े होगे क्रैंक शाफ्ट। क्रैंक शाफ्ट की ज्योमेट्री कैसी होती है, क्रैंक शाफ्ट की ज्योमेट्री कैसी होती है, कॉम्प्लेक्स होती है ना। क्रैंक शाफ्ट तो पढ़े हुए आप, अभी जितने लोग एएलपी के एग्जाम दिए होंगे वहाँ पे तो क्रैंक शाफ्ट ही क्रैंक शाफ्ट था पूरा, डीजल मैकेनिक या हीट इंजन में। तो यहाँ पे जो आपका क्रैंक शाफ्ट होता है, क्रैंक शाफ्ट जो होता है,
के बाद पी प्लस बी वन चला सकते
क्रैंक शाफ्ट का जो फेसिंग ऑपरेशन होता है, इसका एग्जाम्पल अगर दोगे तो फेसिंग ऑफ क्रैंक शाफ्ट, अगर <laughs> क्रैंक शाफ्ट का जो फेसिंग होता है यह करने के लिए हमें पक्का है कि क्रैंक शाफ्ट को होल्ड करने के लिए यहाँ पे फेस प्लेट का यूज करना ही पड़ेगा। ये आपका एग्जाम्पल है, ये आपका एग्जाम्पल है कि फेस प्लेट को यूज करना ही पड़ेगा। ये आपका किससे, ये आपके उससे नहीं हो पाएगा, या मतलब यह आपका चक से नहीं होल्ड हो पाएगा। ओके, तो ये एग्जाम्पल लिख देना। ये इसलिए एग्जाम्पल इसको लिखाया गया है ना कि ये हमेशा ये सब एग्जाम में अगर कुछ एग्जाम्पल देता है ना तो यह आपका दे देता है, यह आपका क्रैंक शाफ्ट वाला दे देता है, इसलिए मैंने क्रैंक शाफ्ट वाला ही चुना। ओके, यहाँ तक समझ में आया सबको? बहुत कम संख्या में आ रहे हो यार, बहुत कम संख्या में आ रहे हो। लाइव आने की कोशिश करिए। इतनी कम संख्या में अगर बाद में ही देखना है यार तो रिकॉर्डिंग वीडियो लगा दे, लगा दिया जाएगा। इतनी कम संख्या में आते हो आप लोग, इसलिए आप लोग को लगता है कि बाद में देख ही लेंगे। कोशिश करो ज़्यादा से ज़्यादा लाइव आने की। ओके, चलो चलिए <clears throat> ये आपका फेस प्लेट हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या है। तो आपका नेक्स्ट जो होता है, नेक्स्ट आपका क्या होता है, तो नेक्स्ट आपका होता है, नेक्स्ट आपका होता है सेंटर्स। क्या होता है नेक्स्ट? तो नेक्स्ट आपका होता है सेंटर्स। अब इसमें सेंटर्स में मैंने आपको बताया है कितने सेंटर होते हैं आपके, अभी तो पाँच मिनट। सेंटर्स आपको मैंने बताया ना कितने टाइप के सेंटर्स होते हैं। ये आपके होते हैं, एक होता है आपका लाइव सेंटर। अगर नहीं याद आ रहा होगा तो एक बार लाइन डायग्राम देख लेना जो मैंने बनाया है। एक आपका होता है लाइव सेंटर, एक आपका होता है डेड सेंटर।
कुछ ऐसा शेप होता है। ये जो टेपर होता है, ये जो टेपर होता है, इसको कौन सा टेपर कहते हैं? इसको हम कहते हैं मोर्स टेपर, मोर्स टेपर। और यह जो एंगल होता है, यह एंगल होता है, यह एंगल होता है, यह एंगल कितना होता है? 60 डिग्री। कितना होता है? यह एंगल आपका 60 डिग्री होता है। यह आपके सेंटर से ये चीज हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यह जो टेपर होता है, ये वाला देख लेना अच्छे से, ये जो टेपर होता है इसको हम कहते हैं मोर्स टेपर। ओके, चलो अब आपके <coughs> अब आपका देखो, अब आपका एक चीज और केवल बच गया है, वह है आपका कैरियर डॉग। क्या? तो कैरियर डॉग, कैरियर डॉग आपका एक बच गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं कैरियर डॉग। नेक्स्ट क्या है? तो नेक्स्ट आपका है कैरियर डॉग, कैरियर डॉग। अब ये देखो, जो बड़ा और हैवी वर्क पीस है ना, ये लाइव सेंटर, ये आपका डेड सेंटर। ओके, इसमें आप वर्क पीस को यहाँ पे होल्ड किए हो। तो जो बड़ा और हैवी वर्क पीस होता है उसको क्या होता है कि बीच में आप सपोर्ट का, सपोर्ट की भी जरूरत होती है, बीच में सपोर्ट की भी जरूरत होती है। तो उसके लिए क्या एक आपका ऐसा कुछ, ऐसा कुछ कैरियर डॉग बीच में हम यूज करते हैं। और इसका जो ये जो है ना, यह आपके इसका जो, इसका जो ये मतलब कैरियर डॉग किसके में लगा होता है, तो ये आपके फेस प्लेट में इसको हम, इसको हम क्या करते हैं, इसको हम फेस प्लेट में ऐसे लगा देते हैं। और ये क्या करता है, तो यह आपके लंबे और हैवी वर्क पीस को सपोर्ट करने के लिए यूज किया जाता है, लंबे और हैवी वर्क पीस को सपोर्ट करने के लिए किया जाता है। और क्या, तो जो लंबा और बड़ा होगा, लंबा मतलब लंबा और बड़ा जो वर्क पीस होगा, तो जाहिर सी बात है उसमें वाइब्रेशन आपके क्रिएट होंगे ही। वाइब्रेशन वर्क पीस जब आपका मूव कर रहा है, उस पर वर्क हो रहा है, तो क्या करेगा, उसमें वाइब्रेशन क्रिएट होगा ही, तो उसको भी क-, कम करने के लिए आपका कैरियर डॉग का यूज करते हैं, उसको भी कम करने के लिए कैरियर डॉग का यूज करते हैं। ओके, तो ये आपका कैरियर डॉग से यही चीज़ मेन चीज़ है क्या, तो <clears throat> इस ये आपका लगता कहाँ है, तो ये फ्लेस, फ्लेस, फेस प्लेट में ये चीज़ आपका उसमें लग जाएगा। ओके, और जो ये इसका वर्क क्या है, तो लंबे और हैवी वर्क पीस को सपोर्ट करने के लिए, और क्या, तो वाइब्रेशन को कम करने के लिए।
अब देखिए आपका थोड़ा सा आपका क्या करेंगे, या आपके थोड़ा सा आपको चार क्वेश्चन जल्दी जल्दी लगा दे रहे हैं, उसका जल्दी जल्दी आप आंसर दे दो। ओके, चलिए चलिए क्वेश्चन थोड़ा लेथ से रिलेटेड है, उसको आप आंसर दे दीजिए। जो स्टडी आपका, हाँ एक स्टडी रेस्ट भी होता है, एक स्टडी रेस्ट होता है, तो वह क्या होता है, वो भी लंबे और बड़े वर्क पीस को बेंड होने से बचाता है। स्टडी रेस्ट आपका लंबे और आपके बड़े वर्क पीस को, लंबे बड़े और जो थीन पतला वर्क पीस है उसको क्या होता है, उसको बेंड करने से बचाता है, उसको हम कहते हैं स्टडी रेस्ट। ओके, चलिए, the type of tool used on lathe shaper and planer is, बताइए कौन सा आपका लेथ शेपर और प्लेनर में कौन टाइप के टूल यूज होते हैं, बताइए जल्दी से। सिंगल पॉइंट, बहुत सही, इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ए, क्या तो सिंगल पॉइंट, इसका आंसर हो जाएगा सिंगल पॉइंट। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट क्वेश्चन करिए। <coughs> नेक्स्ट देखिए sir, the size of lathe is specified by, जो लेथ का साइज है वो कैसे कैसे स्पेसिफाइड होता है, मैंने एक एक टर्म बताया है। लेथ लेंथ बिटवीन सेंटर, सही है, हाँ सर सही है। बी आपका swing diameter over the bed, swing diameter over the bed सही है, हाँ सर सही है। उसके बाद swing diameter over the carriage, हाँ सर ये भी सही है। तो जब तीनों सही है तो इसका कौन सा आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा all of these, all of these. चलो बहुत सही, शानदार, डी इसका आंसर, जिस इसका डी आ रहा है वो सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप अपने स्क्रीन पे। <coughs> नेक्स्ट देखिए, half nut, half nut is use to lock the lathe carriage to lead lead screw for threading. यह सही है कि गलत है? अभी आज भी मैंने इस चीज का आंसर दिया है, यह क्या है, यह ट्रू है। आपका लीड स्क्रू, लीड, आपके लीड स्क्रू और आपके हाँ, आपके कैरेज को क्या करता है, इंगेज करता है, इंगेज या डिसंगेज करता है कि कौन सा, तो हाफ नट या फिर स्प्लिट, स्प्लिट नट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट लगाइए सर, लास्ट।
<coughs> चलिए हो गया ये आपका लास्ट क्वेश्चन, जल्दी से आंसर दो। अब आपकी जो नेक्स्ट क्लास होगी वो मंडे में। नेक्स्ट आपका है for turning internal tapers the suitable method is, for turning internal tapers the suitable method is, बताओ जल्दी से। By setting over the tail stock, by a form tool, by a taper turning attachment, by swivelling the compounder. जल्दी से बताओ, जल्दी से बताइए। टेपर टर्निंग लिए तो सभी हो जाएगा, जब टेपर टर्निंग करना होगा, टेपर टर्निंग करना होगा तो उसमें तो सभी हो जाएगा। फॉर्म टूल से भी करते थे हम, setting over the tail stock से भी करते थे, टे-, टेपर टर्निंग अटैचमेंट से भी करते थे, या फिर स्विवलिंग द कंपाउंडर से भी हम कर देते थे। लेकिन अगर इंटरनल टेपर करना हो तो कौन सा मेथड आपका, अ, वो होगा? तो देखो इसमें दो से तो कर देते थे हम, आपका टेपर टर्निंग अटैचमेंट से भी आपका इंटरनल टेपर हो जाता है और बेस्ट तो वही है, और एक आपका, एक आपका से, अ, क्या करते हैं, एक आपका स्विवलिंग दी कंपाउंड रेस्ट से भी हो जाता है, ठीक है, स्विवलिंग द कंपाउंड, <laughs> कंपाउंड रेस्ट से भी हो जाता है। लेकिन आप अगर, अगर इसमें बेटर ऑप्शन मानना होगा तो सी इसका बेटर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्लास में इसको और अच्छे से क्लियर कर दिया जाएगा। चलिए चल फिर आपका नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Okay guys, love you, take care, keep smiling.